लोकतंत्र के सबसे बड़े उत्सव की मुनादी हो चुकी है। हर चौक चौराहा सियासी किस्सों से गुलजार है। चुनाव आयोग हो या राजनेता, लगातार आम लोगों से इस उत्सव में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करने की अपील कर रहे हैं। इसी कड़ी में रंगकर्मी Sanjay Ramphal भी एक अलग अंदाज में लोगों को चुनाव के प्रति जागरूक कर रहे हैं। मायानगरी मुंबई के चकाचौंध को छोड़ लोगों में चुनाव को लेकर जागरूकता पैदा करने निकले रंगकर्मी Sanjay Ramphal का कहना है कि हमें किसी नेता को उसकी तस्वीर की बजाय उसकी शिक्षा और पूरे जीवन को देखकर वोट करना चाहिए।
18वीं लोकसभा के चुनाव नज़दीक पर हैं, जहां प्रशासन भी पूरी गतिविधियों के साथ लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मत का प्रयोग करें। उसी को लेकर एक आम इंसान का भी फर्ज बनता है, वो भी अपने मतों का प्रयोग करे और औरों को भी जागरूक करे। इसी को लेकर हमने ये अभियान चलाया है और इस अभियान का हमारा मकसद था कि आप चित्र देखकर नहीं बल्कि चरित्र देखकर वोट करें, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया पर डिजिटल इतना हावी हो गया है कि आप बढ़ चढ़कर उन बातों को दिखाते हैं, लेकिन हम इन बातों से बिल्कुल अलग हटकर उसके पूरे जीवन और उसकी शिक्षा को लेकर ही वोट करें। हम नेता चुन रहे हैं, कोई जीजा नहीं चुन रहे। इसके पीछे भी एक कारण है, क्योंकि जब हम बेटी को देखने जाते हैं तो परिवार वाले देखते हैं, पूछते हैं कि भाई क्या नौकरी करता है लड़का, क्या करता है क्या नहीं। वो तमाम चीज़ें देखकर ही हम रिश्ता तय करते हैं। उसी प्रकार हमें एक अच्छे चरित्रवान नेता को ही आगे लाना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने मत का प्रयोग करने के लिए भी जागरूक करना चाहिए। ये मेरा अकेले का नहीं, सभी का फर्ज बनता है। तो आइए इस फर्ज को निभाएं और एक लोकतांत्रिक देश को स्वच्छ वातावरण में वोट डालने की अपील करें।
बता दें कि देश में इस बार 7 चरण में मतदान हो रहा है। हरियाणा की सभी लोकसभा सीटों पर छठे चरण में मतदान होगा और नतीजे 25 मई को आएंगे। चरखी दादरी से पुनीत, punjab kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।